दोस्तों आज के इस वीडियो में एक छोटा सा गैजट लेके आया हूं यह है एक पूरानी टेलिफॉन है जो की काफी उन्नत क्वालिटी की हुआ करती थी अपने टाइम की यह देखो यह मोबाइल जैसा रिसीवर फोन था जिसमें डायल पैड इस पैड डायल पैड इसके अ MTNR और BSNR कंपनी के द्वारा ही दिया जाता था यानि गवर्मेंट से अगर आप कनेक्शन लोगे तो यह आपको दिया जाता था और यह है 12345678910 और इसके साथ ही स्टार है जीरो भी है और रिडायल के लिए फारवड के लिए और रेकॉर्ड के लिए और रेकॉर्ड के ल स्मार्ट दिखने वाला अपने जमाना का यह रिषिवर फोन था जो कि काफिस मार्ट दिखता था और यहां पर आप देख लो यहां से भी स्विचिंग आफ हो सकता है जब आप इसमें इससे लगायते हो तो आटमेटिक कर जाता था कई बरसा होता था कि हम दो फोन पर बात आप देखते हैं और यहां पर देख लोगनेक्टिंग रैर कि यहां से हम लोग इसमें करण तिरम थे क्योंकि पहले का यह सकता नहीं होता है यह काफी स्रोंग क्वारeक्ट copy कि वायर हुआ करती थी और सालों साल यह खराब नहीं होता था और यह काफी बड़ा भी लगबगत तीन मीटर का यह वायर है दूसां है और दूस्तों इसे चलिए खोलके देखते हैं कि इसके अंदर आखिर है क्या तो एक nutzen ग्यासा होती है कि आखिर सिने सिर्ट का सिर्क्रuden लगाओ हो सो यह किस तरह खूलता है तो सबसे पहले इसके जो किनेकटिक पॉइंट है इसे घींड लेते हैं यह और करनेवाला वायर है वे सब्दे देखो यह जो अंदर का सरकिट है काफि समार्ट सरकिट है इतना पुराना सेट होने का बवजूरे काफिole स्पार सरकिट सेट है यानि हमें लगता है कि यह जो सेट है एक टॉक्स कम से कम तीस साल पूरा ना होगा बड़ के बावजूद यह काफी स्मार्ट टाइप का इसके अंदर बॉड लगा हुआ है की जैसे की एक वीडियो में मैंने दोस्तों का बीडियो बनाया था यह का बड़ेmost माइक होती है आप अगर नहीं ले सकते हूं एक का यह नब तो आप इस टैप का कोई भी रिशिवर फोन से मायक निकाल लो और उससे आप मायक बना लो यूट्यूब विडियो बनाने के लिए और यह स्पिकर्ट दोस्तों इसका यानि यह सुनने के लिए हम लोग यूज करते थे यहां से हम सुनते थे और माइक में हम बोलते थे तो अगले को सुनाई पड़ता था है अगर आप बिद्धिया फॉन नहीं ब्प्राइब और माम प्रिया मैग ने खेज़ सकते हो तो यह इसकी माइक से आप एक बॉया के बराबर माइक बना सक्ते हो इसका video एवलेबल करें न देख लेना इसके नीचे वाले set को खोलते हैं तो यहां पे एक नट ढड़ आ गया है से खोलते हैं पहले देखते हैं क्या होता है कि दोस्तों आज कि वीडियो में मैंने एक भी कटने लगाया है यह बिलकुल सहिए और यह दד आपको कि मैंने एक भी कट आज के वीडियो में नहीं लगाया है यह वीडियो 11 मिनट कुछ सेकंड का है और बस मैंने इस पे सिर्फ वाइस अब बाद में कर दिया है बांकि मैंने एक भी कटनी लगाया है और दोस्तों यह हमारे चैनल पर आपको ज्यादा सब्सक्राइब कर लो क्योंकि यहां पर टैक से जुड़े सवाल आपको मिलेंगे और जितने भी टाइप का हमारे पास जो भी गैजट आएगा मैं इसको रिपेर करके दिखाऊंगा या पर कुछ बना के भी रिखाऊंगा यह देखो यह स्वीचिंग जो है यह थोड़ा खरा हो चुका है तो एक बार इसको देख लेते हैं कि इसकी क्या यस्तिती है और यहां सो तो सुचिंग के जड़िए ही कट होता था यह मोवाइल यह रिसीबर जो है पर जरोन बात करने बंद करते थे रेसीवर जैसे हैं से होता था यानि जब रेसीवर का जो भरी हेंडल आता इस पर तो यहां से सिच्व एफैर यह है इसका स्विचिंग का पॉइंड और और आँ है यहां से ओपेन है यह पतानी किस तरह से निकल गया था अपने आप तो इसको याँ फीट कर लेते हैं कॉसे काफी टेकनिकल दंग से बनाये गया है दोस्तों इसकी यह चोटी से स्विच है उसके ऊपर से छोटा सा प्लास्टिक तब तक इसके उपर रहता है तब तक यह स्विचिंग किया वारता है जैसे हम रिसीवर को हटाते हैं तो यह स्विच आन कर देता है और यह बजर दोस्तों रिंग्टोन जो जैसे कोई फोन आया तो इसकी ही रिंग्टोन से हम लोग को पता चलता था कि वह कोई फोन आया है औ और फिर हम लोग फोन को रिसीव करते थे यानि फोन को उठाते थे थीवर को तो यह काफी 12 बोल्ट का यह बज़र लग रहा है क्योंकि मेरी जानकारे में यह बज़र 12 बोल्ट का होना चाहिए कहां से काफ़ी जादा आवाज होता था आज के मॉबाईल जासा नहीं कि आउया के मॉबाईल भी तो काफी आवाज है बट पहले कि फोन होगा करती कि К不過 हम लोग इसमें सिगनल और काफी आवाज ज्यादा इस बजर से काफी आवाज निकलता था और यहाँ पे जो है यह स्वीचिंग के लिए जब हम इसको लगाए तो थोड़ा सा एक छोटा सा प्लास्टिक इसमें तूट गया है और इसको ट्राइ कर रहे हैं कि कही स्थर इसमें सट जाए और सट तो नहीं जाए बट इसको फैबी कुट से हम लोग बाड़ में साटेंगे तो यह चोटा सा एक टूकड़ा आ गया है यानि इसको ओपेन करने के दर्मयान यह टूटा है यह स्विच ऑपन यह डिसीवर ऑपन नहीं यह स्विच जब मैं ऑपन कर रहा था तो उस टैम में यह छोटा सा प्लास्टिक का टुकड़ा टूड़ गया है और काफी तिनों से यह पड़ावा था इसके कारण धूप और पानी लगने कारण इसका जो प्लास्टिक है वो थोड़ा लगता है कि टेंपर हो गया है इस वज़े से यह टूट रहा है नहीं तो यह बनावट के दिश्टिकों से यह काफी अच्छा क्वालिटी मेंटेन की हुई है बट रख रखा हो चुकि इसका कोई आवसकता था ने इसका कोई यूज ने था यह ऐसे इफिका हुआ था तो मैंने सुचा कि क्यों एक वीडियो बनाया जाए आप दर्सकों के लिए और हो सकता है कि आपके घर भी इस तरह कर रखा हुआ है बट रखा हुआ हो तो आप इस सबत्राएंब करने लगते हैं जैसे आप इसका इसमें करक्राय देते हो जियो वाइवाय करना सब्सक्राइगा यह का में नेर्त कि इस ट्रेक्टिकल फॉल्ट होगा तो कि तो तो रीपेर की बात होगी तो फिर इतना आसान नियत की तुरत ठीक हो जाए क्योंकि उसके थोड़ा टाइम तो लग जाता है कि और चलिए इसको बंद कर देते हैं कि तो यह दो नट से कसावा था और काफी मजबूती के साथ कसा हुआ है दोस्तों क्योंकि एक क्लेम भी इसके अंदर है जैसे हम इसे पुस्ट करते हैं तो वह क्लेम पे जाके बढ़ता है और अगर आप नहीं भी लगाते हो तो भी यह खुलेगा नहीं इतने अच्छे से बन कोई नहीं लिखा हुआ है यह टाटा कंपनी अपना मार्केटिंग करने के लिए अपना फोन का नाम इस तरह से लिखी है और टाटा जैसा कि आपको पता है कि भारत का सबसे परसिद्द और सबसे विश्वस्वश्णिये ब्रैंड है तो निशी तकी जब टाटा कंपनी इस चाली साल पूराना रिसीवर है उसके बावजूद अगर इसमें हम सिगनल देंगे तो मुझे पूरा उम्मीद है कि यह चालू हो जाएगा कि अभी भी इसमें कोई फॉल्ट मैजर नहीं आ रहा है मुझे नहीं कोई प्रॉब्लम ने जड़ा रही है और नहीं इसका कोई कै पर वीडियो पसंदाया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और इस चैनल पर कई सारे टेकनिकल वीडियो हैं जो कि आपके काम के होंगे तो आप वह भी देख सकते हो और आपको अगर लगता है कि दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में पता होई चाहिए तो आप दोस्तों को भी सेर करो ताकि वह भी हमारे चैनल से जुड़े और अगर कोई सुझाहा हो तो आप हमें जरूर लिखो और आपको लगता है कि किसी टॉपिक वीडियो आपको चाहिए तो आप हमें लिखो गे तो मैं ट्राइ करूंगा मैं कोशित करूंगा कि महां पर आ तो वीडियो आपको पसंद आया वेगा मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए चैन वंदे मातरम करें